बाबा की खिपा और महाकाल के पेना के फ़ल सुरूर। फिर राम जान की मंदिर में बारवजे दिन में राम जन मुच्छाओं में सामिल होने ही। फिर बाद सुबह अगले दिन मंगला आरती। फिर धर्शन ठीक आड़ बजे जोकी। मैं दाखिल हो गया था मंदिर में। अब सुन्दर कान का पाट भी कर चुका हूँ मैं अदर क्योंकि इसमें बहुत भीर दी। वह आठ पांस के करीम मैंने सुरू किया था और आठ चालिस। प्रिश्ट के कदर फत्म हो गया और उसके बाद फिच्डी का परशाद लेने के बाद अब फिर से एक बार स्री राम जन्महा महुस्व। तीस मार्च मंगला आरती प्राता पांज बजे के दर्सन पालना जहा की दर्सन सन्वार एक अप्रेल से तीन अप्रेल जया बगद बड़ा इवेंट जितिगी का माना जाएगा एक से तीन अप्रेल और उसके बाद छट जोकि हन्मान जी उनके भक्त चैत्र सुक्ल प्रोनिमा के दिन पड़े गई ये एक संयोगी कहा जाएगा उनके भक्त का जन्दिन प्राकाट्योथ